नमो सिद्धाणं नमो आयरियाणं नमो उवज्झायाणं नमो लोय सब विशाउणम पंच परमेष्ठी भगवंतों की आचार्य भगवान गुरुवर विशुद्ध सागर जी महाराज की। भव्य बंधु, अपने जीवन में सुख की निरंतर अभिवृद्धि के लिए यहाँ हम सभी नीति के विषयों का श्रवण कर रहे हैं, जो हमारे बौद्धिक व्यायाम में सहायक हो, उसका नाम नीति है। दो प्रकार के व्यायाम देखे जाते हैं, एक शारीरिक और एक मानसिक। जो शारीरिक व्यायाम है वो आपके शरीर को पुष्ट करता है, लेकिन जो मानसिक व्यायाम है वो आपके जीवन को पुष्ट करता है। जो बौद्धिक स्तर में आपका विकास होता है वो नीति ज्ञान से होता है। आज यहाँ नीति देखते हैं कि जो आप लोग दूसरों पर विश्वास करते हैं वो अच्छी बात है, लेकिन दूसरों पर विश्वास तब करें जब आपको खुद पर विश्वास हो। स्वयं पर विश्वास है नहीं और आप दूसरों पर विश्वास करके जी रहे हो, आप सब कभी सफल नहीं हो पाओगे। ऐसा कहते हैं कि जिसके अंदर आत्मविश्वास हो वो व्यापार करे, जिसके अंदर आत्मविश्वास ना हो वो दूसरे के यहाँ विश्वास जगा करके नौकरी करे। स्वयं पर भरोसा रखें और दूसरों पर निर्भर ना हो। स्वयं पर भरोसा रखें, दूसरों पर नहीं, क्योंकि जो लोग दूसरों के भरोसे आगे बढ़ना चाहते हैं वो हमेशा पीछे ही रह जाते हैं। जो लोग दूसरों के भरोसे आगे बढ़ना चाहते हैं वो नहीं बढ़ पाएंगे, पीछे रह जाते हैं। क्यों? क्योंकि उनको सहारा चाहिए। और जब आप स्वयं का सहारा स्वयं बनते हैं तो लंबी जीत मिलती है। एक होती है रिले रेस, उसमें एक दूसरे को हाथ में मसाल देना पड़ती है, है ना। तो उस जीत के लिए आप दूसरे पर निर्भर होते हो, आप दूसरे पर निर्भर होते हो, आप उसको बोलते लो तुम दौड़ो, अब तुम दौड़ो। लेकिन एक होती है hundred metre race, four hundred four hundred metre race, उसमें आप स्वयं दौड़ते हो। तो आप अगर स्वयं पर निर्भर हो तो बहुत बड़ी जीत मिलेगी, और आप दूसरों पर आश्रित हो तो बड़ी जीत नहीं मिल पाएगी। इसलिए अपने जीवन में ध्यान रखना कि भरोसा स्वयं पर करना है, दूसरे पर नहीं। प्रकृति को देखो आप, प्रकृति आप पर विश्वास नहीं करती, प्रकृति अपने आप पर विश्वास करती है। जैसे एक संतरा है, है क्या संतरा?
जैसे ये संतरा है, देखो आप प्रकृति का कमाल, पेड़ में उगता है, प्रकृति को पता है कि फल मुझे बनाना है। इसका छिलका इतना मोटा है कि दस फीट की हाइट में इसका फल होता है है ना? दस फीट की हाइट से अगर कभी नीचे गिर भी गया, कभी गिर भी गया तो इसके अंदर का जो दल है वो खराब नहीं होगा। क्यों? क्योंकि इसकी जो छिलका है वो इतना मोटा है कि इसका कभी खराब नहीं होगा ये। ये प्रकृति का नियम है। देखो, प्रकृति पर अपने आप पर आश्रित है, प्रकृति आप पर आश्रित नहीं है। प्रकृति खुद पर आश्रित है। तो स्वयं पर विश्वास करना, स्वयं पर भरोसा करना सीखें। पर आश्रित होकर के जीवन ना जिए, स्वाश्रित होकर के जिए। अगर आप स्वाश्रित होकर के जीवन जीते हैं, आप कभी पीछे नहीं रह जाएँगे। पर पर आश्रित होगे, कभी सफल नहीं हो पाओगे। स्व पर आश्रित होगे, कभी असफल नहीं हो पाओगे। दूसरों से परामर्श तो ले लेना, सलाह ले लेना, लेकिन दूसरों से मदद मत लेना भैया। जब ये संतरे का वृक्ष उगा, जिस भी वृक्ष माना कि यही वृक्ष संतरे का माना कि जब भी ये वृक्ष उठा, उगा संतरे का ये तो ये जो वृक्ष था, एक छोटे से बीज से उगा है। तो बीज भूमि में गया, उसने अपने उपयुक्त जलवायु ली और स्वयं वृक्ष का निर्माण किया और स्वयं फल दे रहा है। आप पर आश्रित नहीं है और ये ध्यान रखना, ये मत सोचना कि मैं पानी दे रहा हूँ तो वृक्ष फल रहा है। ऐसे हज़ारों वृक्ष जंगल में अपन देख के आए हैं अभी आज ही, प्रतिदिन देखते हैं, जिनको पानी नहीं दिया जाता वो पानी खोज लेते हैं। वृक्ष अपने आप स्वयं पानी खोज करके स्वयं का विस्तार कर रहा है। प्रकृति एक इंद्री, वो अपना विस्तार स्वयं तो कर रही ना। सीखो प्रकृति से, स्वाश्रित होना सीखो। दूसरों से परामर्श तो ले लेना, मदद मत लेना भैया। स्वाश्रित होना सीखो। नदी को देखो, नदी को छोटी सी धार से एक जगह पर्वत से निकलती है, किसी पर आश्रित नहीं होती, अपना भाव ऐसा कर लेती है वो स्वयं जगह बनाती जाती है, कईयों का अस्तित्व मिटा देती है, आखिरी में जाके सागर से मिल जाती है। किसके आश्रित है नदी वो? तुम तो कितनी बड़ा बाँध बाँध लो, जिस दिन वो उफान में आ गई तो बाँध भी कुछ नहीं कर पाता फिर। बोलो भाई सहज सागर जी, वो अगर अपने उफान में आती नदी तो बाँध क्या कर लेता है? बाँध क्या कर पाता है? कुछ नहीं कर पाता। शहर का परकोटा क्या कर पाता है? कुछ नहीं कर पाता। कोई कुछ नहीं कर पाए। बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं जो दूसरों पर आश्रित होते हैं, वो भाई कभी सफल नहीं हो पाएँगे। आप स्व आश्रित हो, सेल्फ डिपेंडेंट कैसे बने ये सीखो, अपना अनुभव बढ़ाओ, दूसरों का अनुभव सुनो, अपनी जीत से, अपनी हार से, दूसरों की जीत से, दूसरों की हार से सीखो, हर चीज़ की स्टडी करना सीखो। मैनेजमेंट में बहुत सारे पार्ट्स होते हैं, प्लानिंग, डेवलपमेंट, डिसीजन मेकिंग। एक सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट होता है रिसर्च एंड डेवलपमेंट। वो क्या है? वो उसका अनुभव है, रिसर्च एंड डेवलपमेंट। देखो आप यहीं इतनी सी जगह से ही पूरा पेड़ सब कुछ भेजता था इसके अंदर, इतनी जगह से, न इसमें कोई नसें हैं न कुछ है, लेकिन इसके अंदर छिलका भी आया, दल भी आया, बीजा भी आ गया, रस भी आ गया, सब भरा है प्रकृति ने स्वाश्रित होकर के। जब कभी आप चाहते हो कि आप सेल्फ डिपेंडेंट हो तो आप रिसर्च एंड डेवलपमेंट में जाओ, दूसरे का अनुभव लो, अपना अनुभव लो, दूसरे को देख करके सीखो, अपने को देख करके सीखो। जितना ज़्यादा अनुभव कर सकते इसी का नाम तो रिसर्च एंड डेवलपमेंट है। एक कंपनी अगर रिसर्च एंड डेवलपमेंट में पैसा खर्च करती है बहुत आगे जाएगी, वो केवल इम्प्लीमेंटेशन में पैसा खर्च कर रही है, जल्दी फेल हो जाएगी। पहले आप सर्च तो करो। माना कि ये आंवले का बगीचा है, माना कि, और यहाँ बढ़िया आंवले होते हैं, दस एकड़ की जगह है, और यहाँ तो बहुत फल होते हैं, बहुत फल होते हैं, और युवराज तुमने यहाँ की पूरी खेती ले ली, और यहाँ की जो सप्लाई होती है उज्जैन होती है। अब उज्जैन तक का ट्रांसपोर्ट, उज्जैन में क्वालिटी चलती कि नहीं, नियरेस्ट मार्केट कौन सा है, यहाँ पर कितने रुपए केजी का रेट है, यहाँ का स्वाद कैसा है, यहाँ के तत्व कैसे हैं, यहाँ यहाँ के आंवले की डिमांड कैसी है, कितने साल से आ रहा है, कितने साल तक आएगा, ये सब रिसर्च करने के बाद लेते तो तुम्हारा दस एकड़ आंवले का खेत लेना बेकार नहीं होता। फले फले वृक्ष लेकर के भी नुकसान में है, क्योंकि रिसर्च एंड डेवलपमेंट नहीं किया। आप सेल्फ डिपेंडेंट होना चाहते हो, रिसर्च एंड डेवलपमेंट करो, अनुभव लेना सीखो, जीवन में अनुभव लेना सीखो। बुंदेलखंड में कहते हैं पढ़ा लिखा ना होए चलेगा, कड़ा लिखा होना चाहिए। ना लिखा पढ़ा काम आता है ना पढ़ा लिखा, कड़ा व्यक्ति काम आता है। कड़ा होना चाहिए ना, अनुभवी होना चाहिए। जितना ज़्यादा आपको एक्सपीरियंस है उतना आप जाके सेल्फ डिपेंडेंट हो सकते हो। हर कोई व्यक्ति कोई ना कोई व्यापार करता है, हर बच्चा कुछ ना कुछ पढ़ाई करता है। तो आप देखो जो जो आपने सेल्फ डिपेंडेंट होकर के निर्णय किया है उसमें बड़ा आनंद आता है। कम फायदा हो तो भी आनंद आता है, चलो अपने अपने दम पे तो किया है मैंने। इसलिए बात ध्यान रखना कि संसार के लोग और जितने भी देवी देवता हैं आपका साथ वो तभी देंगे जब आप खुद पर भरोसा करना सीखोगे।
कामयाब होने के बाद लोग साथ आते हैं। कामयाब होने के पहले तक कोई साथ नहीं आता। कामयाबी के लिए तुमको अकेले चलना है और कामयाब होने के बाद लोग तुम्हारे साथ चलेंगे। इसलिए भूलना नहीं भाई, सेल्फ डिपेंडेंट होकर कामयाब होना है। फिर से बोलूं, कामयाबी के लिए तुमको अकेले चलना है। कामयाबी की प्राप्ति के लिए, कामयाबी होने की, कामयाबी जब तक तुम्हारे पास नहीं आई तुमको अकेले ही चलना है। दुनिया साथ तब देती है, दुनिया साथ तब देती है जब तुम कामयाब हो जाते हो। सेल्फ डिपेंडेंट होना सीखो, सेल्फ डिपेंडेंट होना सीखो, पर आश्रित मत जियो। पर आश्रित उतना ही हो जितना वो तुम पर आश्रित है, तुम नहीं हो। आपको लग रहा हो कि आप भी किसी पर आश्रित हो, नहीं नहीं, वो हम पर आश्रित है, गलत फहमी है। अपन किसी पर आश्रित नहीं हो, इसका ध्यान रखना, बड़ी सफलता मिलेगी, बड़ी मतलब बहुत बड़ी सफलता मिलेगी। दूसरों से परामर्श तो लें लेकिन मदद ना लें। कहते हैं कि मदद लेने का बहुत बड़ा नुकसान है भाई मेरे, क्योंकि एहसान के रुमाल में, ए, मदद के रुमाल में एहसान का इत्र छिपा होता है। लोग एक बार मदद करेंगे, जिंदगी भर गिनाएँगे, जिंदगी भर, जिंदगी भर गिनाएँगे। एक व्यक्ति जंगल गया घूमने गाँव में, एक व्यक्ति कुएँ में गिर गिरा हुआ था, तो उसने उसको रस्सी वस्सी बाल्टी वाल्टी डाल के निकाला, भैया खींचा खाचा जैसे तैसे निकाल लिया। अब वो जिसको निकाला वो बड़ा एहसानमंद व्यक्ति था, वो कहता है भैया हमारा बहुत सौभाग्य। बोले क्या हुआ? बोले इनने बचा लिया, बोले हमें, बोले इनने बचा लिया हमें, इन्होंने बचा लिया हमें। ऐसा वो हर किसी से कहता था, लेकिन वो कब तक कहता, कब तक कहता, कहाँ जा रहे भैया, कब तक कहता वो? तो उसने तीन चार महीने कहना बंद कर दिया। अब वो जिसने बचाया वो क्या कहता है, अरे जान याद है तुमको बचाया मैंने? बोले हाँ भैया, आपकी आपके कारण तो मेरी जिंदगी है। छह महीने हो गए, और जहां वो मिले कहा याद है, पहचानते कौन है? उसको तो भैया भराई, उसको तो बहुत भराई। एक दिन वो मिला तो कहता भैया पहचानते? बोले एक काम करो भैया तुम जंगल चलो पहले यार। क्यों? बोले उस कुएं में फिर से धक्का दे दो। बोले तो हमको, बोले कब तक तुम्हारा एहसान लेंगे, तुम धक्का मार दो भैया मर जाए वो अच्छा है, तू कब तक एहसान गिनाएगा। स्वाश्रित होना सीखो, बड़ी सफलता चाहिए तो स्वाश्रित होना सीखो, प्रकृति से स्वाश्रित होना सीखो। क्या प्रकृति स्वाश्रित होती है, उसको भरोसा है खुद पर, इसलिए वो फल दे रही है, तुम पर नहीं है।
खुद पर भरोसा इसलिए वो फल दे रही है, पर पे आश्रित मत होना, स्व आश्रित होना सीखो, अपने पर भरोसा करना सीखो। दुनिया तो भरोसेमंद है ही नहीं, धोखेबाज है। जिन जिन को अपन ने सहारा दिया है, सबसे पहले उन्हीं ने खंजर भोंका है। जिन जिन को तुमने उठाया, सबसे पहले उन्हीं ने धोखा दिया है। जिन जिन को तुमने माल दिया, सबसे पहले उन्हीं ने पैसा खाया है। जिन जिन दोस्तों को तुमने बताया, वही सब पास हो गए, तुम फेल हो गए। इसलिए स्वाश्रित होना सीखो, पर आश्रित होना मत सीखो। इसका ये मतलब नहीं कि अकेले रहो, रहो सबके साथ, लेकिन सेल्फ डिपेंडेंट रहो, ठीक है। शेष अपन कल विचार करेंगे। भगवान महावीर स्वामी की।